जे मातादी राशीफल पंचांग में आपका स्वागत है बात करेंगे आज की मकर राशीफल के बारे में राशीफल जानने से पहरे जानते हैं आज का देनिक पंचांग 21 जून 2024 शुकरवार का देने जैश्ट महा शुकल पक्ष की चतुरदशी तिथी में दिन की शुरुवात हो रही है सुबह 7 बचकर 21 मिनट के बाद पुर्निमा तिथी प्यारंब हो जाएगा चिद्रमा का संचार बुद्य के नक्षत्र जैश्ट नक्षत्र से शाम चह बचकर 19 मिनट पर केत्यू के नक्षत्र मून लक्षत्र में होनी जा रहा है लेका 10 बचकर 18 मिनट से लेकर 11 बचकर 40 मिनट तक रहेगा राहुकाल के समय कोई भी नया शुबकारिय ना करें विगना सकती है तो चलिए बात करते हैं आपके राश्यवल के बारे में मकर राशी वालो कामकाज के मामले में दिन आपके लिए अच्छा रहेगा आपके किसी मित्र या फिर भाई सहयोग से कोई जरूरी काम पूरा होता दिख रहा है महतोपन कारियों में आज तेजी देखने को मिल सकता है वेफसाइक गती विदियों को गती देंगे आज प्रबंधन पर जोर बनाए रखेंगे नेसंकोच आगे बढ़ेंगे आर्थिक प्रबंधन पर जोर रहेगा आज अनुसाशन से काम लेंगे जल्द बाजी में कोई भी निरने लेने से बचेंगे वेफसाइक मामलों में निरने लेते समय आप जल्द बाजी बिल्कुल ना करेंगे आज नोक्री करने वाले वियापारियों के लिए आज अपने अपने छेतर में स्थिती मजबूत रहेगे आर्थिक मामलों में आज दिन आपके लिए प्रोड़क्टिव रहने वाला है मकर राशी वालो आज आर्थिक निरने सोच समझ कर लेंगे लें देन या निवेश में थोड़ा सा अधानी रखेंगे आज पैसा कमाने के बहतरीन अफसर आपको मिल सकते हैं बिस्निस में पुर्व में किये गए प्रयास आपको आर्थिक मजबूती दे सकते हैं पैसा कमाने के लिए आप अपनी आई के श्रोतों को थोड़ा और फैलाने का प्रयास करेंगे आज स्टूडेंट्स की बात करें तो किसी कंपिटिटिव एक्जाम में अच्छा प्रदर्शन रहेगा मन मुताबिक नतीजा मिल सकता है वकर राशी वालो धनधान्य में व्रधी हो सकती है आज व्यापार की विस्तार से समंदित यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती है गह से जीवन की बात करें तो आज पती-पतनी के बीच एहम का टकराव हो सकता है तो ऐसे में वानी व्याभार पर कंट्रोल रखेंगे आज धहर्ये के साथ काम लेंगे समंदो में सामंजस्य बनाए रखें इसे परिवार में हर्श आनंद बना रहेगा रिलेशन्शिप में जो जातक हैं आज एक साथ कहीं घूमने जा सकते हैं आई टी सेक्टर से जुड़े जो जातक हैं उनको कोई खास से प्रोजेक्ट पर दुबारा काम करना पड़ सकता है आज जो लोग इंटर्व्यू दे रहे हैं आज कोई शुब समाचार उनको मिल सकता है खान पान में सात्विक्टा बनाए रखेंगे